Hello everyone, very good morning to all of you. मैं Dr.Bijesh Ranjan आप लोग का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल KBC WIN पे। दोस्तों आज 8 दिसंबर संडे है और आज हम लोग खेलने वाले हैं दैनिक भास्कर फैमिली क्विज। इसके लिए क्या करना है, आपको अपने व्हाट्सएप पे जाना है। इस नंबर को, ये जो नंबर आपको यहाँ दिख रहा है, इस नंबर को ऐड करना है, जैसे जैसा कि आप लोग जानते हैं। और ऐड करने के बाद आपको क्विज लिखना है, जैसा कि मैंने यहाँ लिखा है, आप देख रहे हैं। जैसे ही क्विज लिखा, मुझे पहले अपडेट मतलब लिंक नहीं आ रहा था, लेकिन आज मैंने किया तो लिंक आया है। इस लिंक को मैं यहाँ क्लिक करूँगा। इसमें जैसे कि आप देख रहे हैं कि प्रिय पाठक भास्कर फैमिली क्विज में आपका स्वागत है। यह क्विज न सिर्फ नॉलेज बढ़ाएगी, साथ ही देखिए 2100 रुपये का Amazon Gift Voucher जीतने का अवसर। आपको देने होंगे सिर्फ 5 सवालों के सही जवाब। सही जवाब देने वाले प्रतियोगियों में से लकी ड्रॉ के जरिए चुने जाएंगे 10 लकी विनर। तो अब मैं यहाँ क्या करूँगा, ये जो आप क्लिक करें लिखे हुए हैं इसको क्लिक करूँगा, कंटिन्यू करूँगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। ये आप पेज खुल गया गूगल फॉर्म, जहाँ पे आपको क्विज खेलना है। अपना नंबर वगैरह डाल देना है, जैसे मेरा तो इसमें डाला हुआ होगा, फटाफट भर जाएगा सब कुछ अपने आप। पहला क्वेश्चन है, किस देश में the line नामक दुनिया का पहला वर्टिकल शहर बनाया जाएगा? तो ये दोस्तों बहुत पहले की बात है, मतलब पिछले साल की, सऊदी अरब में बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पेड़ पौधों को खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? फोटोसिंथेसिस। तो ऑप्शन सी या तीसरा ऑप्शन सही आंसर होगा। पहले का चौथा ऑप्शन डी, दूसरे का तीसरा फोटोसिंथेसिस। तीसरा क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध की माता का नाम इनमें से क्या था? तो दोस्तों उनकी माता का नाम महामाया था और महाप्रजापति गौतमी जो थी मौसी थी। तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। चौथा क्वेश्चन है, भारतीय पौराणिक मान्यताओं के अनुसार पारिजात क्या है? कल्प वृक्ष है। दोस्तों समुद्र मंथन के दौरान ये वृक्ष की उत्पत्ति हुई थी पारिजात। तो ऑप्शन ए सही आंसर होगा। लास्ट क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन, इन भारतीय राज्यों में से किस राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? तो राजस्थान पाकिस्तान से लगता है, बिहार नेपाल से, सिक्किम तो चाइना से भी लगता है, नेपाल से, भूटान से भी। तो आंसर होगा झारखंड, ऑप्शन बी। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, पहला का पहला का डी सऊदी अरब, दूसरे का सी फोटोसिंथेसिस, तीसरे का डी महामाया, चौथे का ए कल्पवृक्ष और पांचवे का बी झारखंड। सबमिट कर देंगे।
सबमिट करते ही ये देखिए आ गया, यानी हमने पांचों क्वेश्चन का जवाब बिल्कुल सही दिया, बधाई आ गया। अब है कि लकी ड्रॉ में शामिल होंगे तो हमें भी 2100 रुपये का अमेजन गिफ्ट वाउचर मिल सकता है। दोस्तों रिपीट करता हूँ, एक क्विज आप दिन के 12 बजे तक ही खेल सकते हैं। अच्छा, पिछले विनर लिस्ट आप दैनिक भास्कर ऐप पे जा सकते हैं, यदि आपके पास पेपर आता है तो वहाँ भी देख सकते हैं। मैं अभी निकाल नहीं पाया उसका, तो आप, आपके पास यदि ऐप अपलोडेड है, डाउनलोडेड है तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच. यदि वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करके जाना और नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना।